Hello and welcome back to loveneeshsirkiclass channel. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट आकलन कार्यपत्रक नंबर पांच, जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है, यह लिया गया है विज्ञान विषय से। और इसमें हमें करना क्या है, इसमें हमें दस प्रश्न दे रखे हैं जिसके कई सारे विकल्प हैं। उसमें सही विकल्प के सामने उसको चुन के उसके सामने जो वृत्त बना उसको काला करना है। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। पहला प्रश्न है कि पुदीना और घास उदाहरण है किसके, शाक के, झाड़ी के, वृक्ष के या शाक और झाड़ी दोनों? तो सही उत्तर है शाक के। इनको हम इंग्लिश में हर्ब्स भी कहते हैं क्योंकि इनका तना कमजोर होता है और ये छोटे छोटे होते हैं। ठीक है, फिर है वृक्ष का डैश मोटा और कठोर होता है। वृक्ष का कौन सा भाग मोटा और कठोर होता है, जड़ें, तना, पत्तियां या उपरोक्त सभी? तो सही उत्तर है बी, तना। जो वृक्ष का तना होता है वो मोटा और कठोर होता है। फिर तीसरा प्रश्न, झाड़ी का उदाहरण है, इनमें से कौन सा है, पालक, आम, टमाटर या फिर नींबू? सही उत्तर है नींबू। नींबू जो है झाड़ी का उदाहरण है। फिर तना पौधे का हिस्सा है जो मूलतः बढ़ता है, कहां पर बढ़ता है, जमीन के ऊपर, जमीन के नीचे, जमीन पर या इनमें से कोई भी नहीं? तो हम इसमें करेंगे जमीन के ऊपर। और फिर पांचवा प्रश्न, फिर दो पर्व के बीच तने का हिस्सा, दो पर्व के बीच तने के हिस्से को हम क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं पर्व संधि। ठीक है, उस जगह को हम बोलते हैं पर्व संधि। फिर है छठा प्रश्न, पत्तियों की सतह पर पाए जाने वाले छोटे छिद्र को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो देखिए पत्तियों की सतह पर पाए जाने वाले छोटे छिद्रों को कहते हैं, कौन सी इसकी ऑप्शन है? विभाजक, रक्षी कोशिका, छिद्र या फिर रंध्र, जिसे हम स्टोमेटा भी कहते हैं। सही उत्तर है रंध्र, जिसे हम स्टोमेटा भी कहते हैं। फिर है सातवां प्रश्न, कमजोर तने वाले पौधे जो सहारे के द्वारा ऊपर की ओर चढ़ते हैं, इन पौधों को कहते हैं शाक, झाड़ी, विसर्पी लता या फिर आरोही। इन्हें हम कहते हैं आरोही, क्योंकि ये ऊपर की ओर चढ़ते हैं सहारे से। फिर आठवां प्रश्न है कि हरी पत्तियां अपना भोजन स्वयं बनाती हैं, या हरे पौधे जो हैं वो पत्तियों के जरिए अपने भोजन स्वयं बनाते हैं, और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? प्रकाश संश्लेषण, वाष्पोत्सर्जन या छानना या संवहनी। तो बहुत आसान है, ए प्रकाश संश्लेषण।
फिर पौधों की कौन सा भाग पानी और खनिज लवण का मिट्टी से अवशोषण करती हैं? पत्ती, जड़ें, तना या फूल? बी जड़ें। पौधे की जड़ें पानी और खनिज से, खनिज लवण का मिट्टी से अवशोषण करती हैं। और दसवां है पौधे को सीधा रखता है। कौन सा भाग पौधे को सीधा रखता है? ए तना, बी जड़ें, पत्तियां, फूल। तो ए तना। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। मिलते हैं अगली वर्कशीट में, तब तक के लिए धन्यवाद।